नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। बहुत दिन से इस तरह की कोई वीडियो मैं नहीं डाल रहा था क्योंकि मैं आवश्यकता नहीं महसूस कर रहा था। एक बात मैं समझना चाहता हूँ, ये उनहत्तर हज़ार teacher Bharti जो लगभग दो ढाई साल से पेंडिंग में थी, अंततः पूरी हो गई, दो काउंसलिंग हो गई, लेकिन अभी न्याय कहाँ हुआ है? और न्याय सबके साथ नहीं हुआ है, जिस तरह से पूरी हुई है, दो ढाई साल लगा हुआ है, लेकिन अभी बहुत सारी सीटें खाली हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, एक सबसे बड़ा मिथक अपने मन से निकाल दीजिए। इस उनहत्तर हज़ार teacher Bharti में जो विशेष विशेषाधिकार दिया गया है, जो एकेडमिक दिया गया है, जो भारांक दिया गया है, उस आधार पर आप यह मत समझिए कि आपकी, मैं सच बता रहा हूँ, यह मत समझिए जो भी जो भी लोग नब्बे संतानवे जो भी लोग कटाफ को पार पार किए हैं, जो भी सरकार सरकार ने मापदंड लगाया है, हालाँकि कटाफ भी बहुत ही गलत तरीके से लगाया गया है। पिछली भर्ती में इस तरह से पासिंग मार्क नहीं थे, पिछली भर्ती में जिस तरह से पासिंग मार्क थे उसी तरह से पासिंग मार्क लगाना चाहिए था। पचास हज़ार की नाजायज़ भीड़ उस तरह से इस भर्ती में आ गई। और जो आप समझ सकते हैं, मेरी बात को आप अन्यथा मत लीजिएगा, मैं एक आप लोगों को एग्जांपल दे रहा हूँ। अगर जनरल ओबीसी का जो पासिंग मार्क है पिछली भर्ती में समान था, इस भर्ती में असमान होने के सबसे असमान होने के कारण सबसे ज़्यादा नुकसान ओबीसी के उन बंधुओं का हुआ जो संतानवे क्रॉस किया ओबीसी। अगर वह बीएड है तो उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया, लेकिन जो संतानवे से नीचे है, बानवे, चौरानवे, तिरानवे, इक्यानवे है और वह संयोग से बीटीसी है, उसका सिलेक्शन हो गया। तो इस तरह से इस तरह से क्रियाएँ हुई हैं और उनहत्तर हज़ार teacher Bharti में इस तरह से बेईमानियाँ हुई हैं। तो इस तरह से आप, आप यह कभी मत समझिए कि आपका अगर फर्स्ट काउंसलिंग या तो सेकंड काउंसलिंग में नहीं हो पाया तो आप किसी भी तरह से आपने मेहनत नहीं किया है, आपने मेहनत पूरी तरह से किया है। हाँ, सरकार की गलतियाँ हैं इसमें। एक बात मैं बता दूँ, अब जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब आप अगर यह कह रहे हैं, आप अपनी तरफ से आपने यूपी टेट पास किया है, फिर शिक्षक भर्ती परीक्षा पास किया है, उसका जो कटाफ सरकार ने निर्धारित किया, सरकार ने ही निर्धारित किया, कोई स्टूडेंट्स ने निर्धारित नहीं किया, लेकिन उस मापदंड को भी आपने पार किया, आप दो ढाई साल कोर्ट कचहरी को भी झेले। अब, अब आपसे यह कहा जा रहा है कि यूपी टेट का नोटिफिकेशन आने वाला है, सुपर टेट का नोटिफिकेशन आने वाला है, पचास हज़ार की वैकेंसी आएगी, अब उसमें तैयारी में लग जाइए। बताइए ये कैसा मजाक है। हम कह रहे हैं जब योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलते हैं तो अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाली भर्ती पूरी नहीं हो गई, हो पाई, क्योंकि योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल रहे थे, सीटें तक खाली चली गई। अब यह बाईस हज़ार सीटें हैं और अभी बहुत सारे कैंडिडेट बचे बचे हुए हैं। यह बाईस हज़ार सीटें समझिए जी कर मर कर इस बाईस हज़ार सीटें को किसी तरह से ऐड कराना होगा। अगर बाईस हज़ार सीटें अगर आप जोड़ने में सफल हो जाते हैं, इसमें कोशिश करिए कि बाईस हज़ार सीटें गवर्नमेंट किसी न किसी तरह से जोड़ दे, और जोड़ना उचित भी है, जोड़ना न्याय संगत भी है, जोड़ना न्याय संगत भी है। यह जो आज बहुत सारे लोगों नहीं हुए हैं, कोई एकेडमिक के कारण नहीं हुआ है, कोई तीन नंबर जो नाजायज़ तरीके से बढ़े हैं उसके कारण नहीं हुआ। बताइए, इस हिंदुस्तान में जो तीन नंबर तीन क्वेश्चन नहीं जानता था वह सिलेक्शन में है, वह नियुक्ति पत्र पाकर फोटो खिंचवा रहा है, और जिसके तीन के तीनों प्रश्न सही हैं वह इससे बाहर है। यह हिंदुस्तान है।
अब इसके आगे क्या कहें तो कोई तीन नंबर की से जो तीन नंबर छूट दी गई, तीन नंबर दान खाते की तरह दिए गए, उसकी वजह से अंदर है। तो कोई एकेडमिक की मार की वजह से अंदर चला गया के एकेडमिक की वजह से बाहर है। इस तरह की बातें हुई हैं। और जनरल ओबीसी का पासिंग मार्क समान नहीं था, इसकी वजह से जनरल का भी नुकसान हुआ है और ओबीसी के भी बंधुओं का नुकसान हुआ है। आप यह समझ सकते हैं, अगर जनरल ओबीसी का पासिंग मार्क समान होता तो छाती ठोक कर संतानवे क्रॉस करने वाला जो ओबीसी होता वह सिलेक्शन में होता। लेकिन संतानवे, बानवे, चौरानवे, तिरानवे, बानवे वाला अगर बीटीसी ओबीसी है तो वो शायद वह नहीं होता, लेकिन संतानवे क्रॉस करने वाला अवश्य होता। यह आप समझ लीजिए। तो कई सारी प्रतिक्रियाएँ हुई हैं सरकार के द्वारा जो गलत है, लेकिन अब जो हुआ सो हुआ। लेकिन अब आपको देखिए, अब गवर्नमेंट क्या चाहती है, शासन क्या चाहता है, अब आपको इससे भ्रमित करना चाहता है। हम नेक्स्ट भर्ती दे रहे हैं, नेक्स्ट भर्ती आप क्यों दे रहे हैं? पहले बाईस हज़ार सीटें आप जोड़कर बाकी लोग का इसमें हो जाने दीजिए, तब आप नेक्स्ट भर्ती दीजिए। नेक्स्ट भर्ती मतलब गवर्नमेंट उलझाना चाहती है कि आप फिर से यूपी टेट में लग जाइए, सुपर टेट में लग जाइए, इसी तरह से भीड़ का हिस्सा बनिए। कुछ लोग ऐसे बातें कर रहे हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है इसमें, और सिलेक्शन नहीं होने का कारण भी वह सब जानते हैं। जैसे मान लीजिए सब शिक्षक भर्ती परीक्षा पास करने के बावजूद भी सिलेक्शन जिनका नहीं हो पाया, गुणांक कम बन रहा है उनका, तो उनका तो यह मानना है कि हम अब अगली भर्ती की तैयारी करेंगे, अगली में और मेहनत करेंगे। क्या मेहनत करेंगे और कितना मेहनत कर पाएंगे आप? आप मेहनत नहीं किए हैं क्या भाई साहब? आप पर, आपको आप पर विश्वास नहीं होगा, लेकिन मुझे विश्वास है कि आपने अच्छा मेहनत किया, अच्छा स्कोर किया है। एकेडमिक की वजह से आपका नहीं हो पाया है तो कहीं तीन नंबर की वजह से नहीं हो पाया है, कहीं जनरल ओबीसी का पासिंग मार्क समान नहीं था इसलिए नहीं हो पाया है। बहुत सारे कारण हैं और बहुत सारी दुविधाएं हैं, लेकिन अब अंतिम प्रयत्न क्या करना है, जो हुआ सो हुआ, सारे मतभेदों को भूलकर। एक बात और बता दूं, यह जो एससी वाले जो कुछ बंधु हैं जो 1100 की सीटें जो हैं एसटी वाली वो जुड़वाना चाहते हैं, अब आप देख लीजिए कि उनकी मांग पूरी हो गई। हालांकि जुड़ा, अगर जोड़ा जा रहा है तो अच्छी बात है, खुशखबरी की बात है, चलिए किसी का कल्याण हो रहा है, जोड़ना चाहिए, चलिए ठीक है, गवर्नमेंट के पास बहुत सारे पद हैं, जोड़ना चाहिए। लेकिन अब आप लोग को एक लाइन, एक संकेत मिल चुका होगा। अगर आप 1133 सीटें जोड़, जो, अगर जुड़वाने में कुछ छात्र सफल हो सकते हैं तो बाईस हज़ार सीटें जुड़वाने के लिए सभी लोग एकजुट होकर क्यों नहीं प्रयत्न कर रहे हैं? आप अगली भर्ती में मत लगिए, अगली भर्ती का मतलब कुछ नहीं है यार, फिर आप दो ढाई साल झेलेंगे। आप यहाँ तक आए हैं, अब आप खुद सोचिए कि आप दस सीढ़ी पर चढ़ने पर आप छत पे पहुँच जाएंगे और नौ सीढ़ी चढ़ गए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप एकदम चुपचाप बैठे हुए हैं। बाईस हज़ार सीटें जुड़वाने का पूरा प्रयत्न करिए, कोशिश करिए, और बाईस हज़ार सीटें जुड़ भी जाएंगी, पूरी तरह से जुड़ जाएंगी। और गवर्नमेंट ने कहा भी है कि सीटों की संख्या घट बढ़ सकती है, तो बाईस हज़ार सीटें अगर जुड़ जाती हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका बहुत ही बड़ा काम हो जाएगा। और ओबीसी की जो कट ऑफ है वह इकसठ तक जा सकती है। मैं तो साफ साफ इससे भी नीचे जा सकती है, लेकिन मैं रिस्क नहीं ले रहा हूँ। मैं साफ साफ बोल रहा हूँ, अगर बाईस हज़ार सीटें बच जाती हैं, बाईस हज़ार सीटें इसमें जुड़ जाती हैं, तो ओबीसी का जो पासिंग मार्क है ओबीसी का जो कटाफ है, गुणांक है, वह इकसठ तक और जनरल बासठ तक एकदम छाती ठोक कर हो जाएगा। अगर बाईस हज़ार सीटें जुड़ जाती हैं तो पहला प्रश्न आप लोग करिए कि आप लोग अपनी सीटें सुरक्षित कर बाईस हज़ार सीटें जुड़वाने में कोशिश करिए। इसी की मुहिम होनी चाहिए। आप सोच लीजिए अलग अलग मेहनत लोग कर रहे हैं, जो लोग ग्यारह सौ, बारह सौ एस की सीटें जुड़वाने की बात कर रहे हैं तो वह लोग अगर सफल हो सकते हैं तो आप क्यों नहीं सफल हो सकते हैं? अभी आप समझ लीजिए, बच्चे, बहुत सारा हज़ारों की भीड़ खाली है। आप अगली भर्ती में मेहनत करिए न करिए, लेकिन यहाँ तक आप आए हैं। अब आप सोचिए कि आप एकदम आसमान छूने वाले हैं, लेकिन दो चार हाथ की दूरी है, लेकिन वहाँ तक आप नहीं पहुँचना चाहते हैं। और आपने पूरा मेहनत किया है बाईस हज़ार सीटें जुड़वाने में, पूरा आप एक कर दीजिए, किसी तरह से अगर बाईस हज़ार सीटें जुड़ जाती हैं और गवर्नमेंट मान भी जाएगी। अब आप खुद सोचिए, जब ग्यारह सौ सीटें जुड़ सकती हैं एस वाली, अब आप कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ लोग यह बातें कर रहे हैं कि गवर्नमेंट नहीं करेगी, गवर्नमेंट नहीं करेगी। गवर्नमेंट की चले तो यार एक वैकेंसी ना पूरी हो। गवर्नमेंट क्या करती है यार? गवर्नमेंट तो, तो एक भी वैकेंसी पूरी नहीं करती है। गवर्नमेंट तो चाहेगी कोई भर्ती ना पूरी कराए। अब बाईस हज़ार सीट जोड़ने की बात करो, गवर्नमेंट तो दस बीस सीट सीटें नहीं जोड़ेगी। सारा प्रयत्न आपको करना है, सारी कोशिशें आपको करनी है कि किसी तरह से बाईस हज़ार सीटें जुड़ जाती हैं तो पास जो गुणांक है बहुत कम होगा, बहुत नीचे जाएगा और सबका सिलेक्शन होना सुनिश्चित होगा। तो यह प्रयास किया जाए, सकारात्मक प्रयास किया जाए कि सीटें जो बची हुई सीटें हैं उसको जोड़ने का प्रयत्न प्रयत्न किया जाए। और इसके लिए आप लोग जो भी कोशिश कर रहे हैं, इधर उधर जो कोशिश कर रहे हैं, वह कोशिश, वह प्रयत्न आप लोग बाईस हज़ार सीटें जोड़ने में करिए, यह मैं कहना चाहता हूँ। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। धन्यवाद आप लोग को। बाईस हज़ार सीट के के लिए एक टेलीग्राम बनाया हूँ, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग उससे भी जुड़ जाइए ताकि सभी लोग इकट्ठा हो सकें। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर जुड़, जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।